Hey guys, welcome to my channel be smart with SRK. आज के वीडियो में हम जानेंगे क्लब हाउस एप्लीकेशन के बारे में। एप्लीकेशन को आप कहाँ से डाउनलोड करोगे, एप्लीकेशन का क्या यूज़ है, एप्लीकेशन को आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हो, ये सारी बातें आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है, ऊपर आपको सर्च करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आपको सर्च करना है क्लब हाउस। जैसे ही आप क्लब हाउस सर्च करोगे, एप्लीकेशन जो है वो इस तरह से आ जाएगी। यहाँ पे आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक करना है, एप्लीकेशन आपकी डाउनलोड हो जाएगी। जब एप्लीकेशन आपकी डाउनलोड हो जाती है उसके बाद ओपन का ऑप्शन मिल जाता है। ओपन के ऑप्शन पे क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे बात करते हैं एप्लीकेशन की, तो यहाँ पे आप देख लो listen in to lives conversation, यहाँ पे आप लोगों से बात कर सकते हो। यहाँ पे आपको रूम क्रिएट मिलते हैं और उन रूम में जुड़कर आप लोगों से चैट कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे रूम क्रिएट है और रूम में आपको अगर कोई पर्सन इनवाइट करता है देन आप वहाँ पे जाके चैट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको फॉलोअर्स और फॉलोइंग की लिस्ट मिल जाती है, नोटिफिकेशन का ऑप्शन भी यहाँ पे दिया है। तो यहाँ पे ये था एप्लीकेशन के बारे में। अगर आप इसे ओपन करते हो तो यहाँ पे जैसे ही एप्लीकेशन को ओपन करते हो इस तरह से पेज शो हो जाता है। यहाँ पे आपको गेट योर यूज़र नेम पे क्लिक करना है या तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो यहाँ पे आपको आपका फ़ोन नंबर डालने के लिए बोलेगा, आप अपना फ़ोन नंबर डाल देना। जैसे ही आप अपना फ़ोन नंबर डाल देते हो उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपके नंबर पे एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे ही आप यहाँ पे ओटीपी डाल देते हो उसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे ओटीपी डालने के बाद आप नेक्स्ट करते हो तो ये इसका वेरिफिकेशन हो रहा है। जब वेरिफिकेशन हो जाता है उसके बाद इस तरह से पेज शो हो जाता है। यहाँ पे आप कोई सा भी नाम डाल सकते हो, एग्जाम्पल के लिए हम ऐसे ही कुछ भी डाल दे रहे हैं, फिर नेक्स्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आप कोई भी नाम पिक कर सकते हो। मान लीजिए हमने एट द रेट एस के कर लिया। इसके इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करते हो ये बता रहा है कि यू, ये यूज़र नेम पहले यूज़ हो चुका है तो आप इसे नहीं ले सकते। उसके अलावा अगर हम यहाँ पे एट द रेट तो यहाँ पे हम कोई सा भी यूज़र नेम फॉर एग्जांपल डाल ले रहे हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आपको वही यूज़र नेम लेना है जो कि पहले किसी ने यूज़ ना किया हो। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे जो आपका आईडी है वो बनकर रेडी हो चुका है। तो यहाँ पे आप लोगों से चैट कर सकते हो, आपकी लाइव कन्वर्सेशन चल सकती है। तो इस तरह आप यहाँ पे क्लब हाउस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो, वहाँ पे अकाउंट बना सकते हो। तो I hope clubhouse application से रिलेटेड आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। तो आज की वीडियो में हमने जाना कि क्लब हाउस एप्लीकेशन को कैसे डाउनलोड कर सकते हो, कैसे यूज़ कर सकते हो, किस तरह से यूज़ करना है, कैसे आईडी बनानी है, कैसे अकाउंट क्रिएट करना है। आई होप वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही। वीडियो को लाइक करिए, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching.